ये है मेरे लौकी की प्लांट और इसमें मैंने टू जी कटिंग तक की है। मैं इसको प्रैक्टिकली आपको दिखा रही हूँ। इससे पहले के वीडियो में मैंने ग्राफिक्स में बताई है कैसे इसको करना है। देखिए मैंने मैंने अपने शुरू से जो चार पांच पत्ते थे वो जब थोड़ा ऊपर चला गया बेल, मैंने ये पत्ते निकाल दिए। ये इसलिए निकालेंगे कि इसमें ज़्यादातर ये मिट्टी में लग के सड़ने लगते हैं और उसमें फंगस हो जाने का डर रहता है। तो बेल जब ज़रा थोड़ा लंबा हो जाए ना तो इसको ये चार पांच पत्ते उसको निकाल दीजिए, ठीक है। और उसके बाद मैंने पहला कट लगाई, मतलब जो वन जी कट होता है, देखिए वन जी कट, हाँ ये देखिए यहाँ पर मैंने इसको वन जी कट लगाई, ठीक है। वन जी कट जब लगाई तो आगे जाके देखिए ये आगे चलने लगा है। हाँ, ये आगे चलने लगा है और इसमें अभी अभी थोड़ा थोड़ा देखिए मेल बर्ड सब आ रहे हैं, देखिए ना, ये देखिए आपको दिख रहा है कि हाँ ये सब मेल बर्ड्स आ रहे हैं। ये देखिए ये होता है मेल बर्ड, इसमें देखिए लौकी नहीं है आगे, तो ये मेल बर्ड है। तो यही है कि हम लोग कैसे ये मेल बर्ड के लिए फीमेल बर्ड लाएं जिसके कि आगे चल के लौकी बनेगी। इसीलिए हम लोग यहाँ पर, मैंने यहाँ पर और एक कट लगाई, मतलब बारह नीचे से फर्स्ट कट हो गया। ये हो रहा है आपका टू जी कट, इसको बोलते हैं टू जी कट। मैंने यहाँ पर टू जी कट लगाई। बारह पत्ते के बाद first cut one G cut के बाद टू जी कट ये है। हाँ, यहाँ पर कट लगाई और देखिए यहाँ आपका सूट निकल रहा है। ऐसे सूट एक आ सकता है, दो तो आए, सॉरी दो तो आएगा ही और थर्ड भी आ सकता है। जो थर्ड वाला आएगा उसको मैं चला चलने दूंगी, इसीलिए चलने दूंगी क्योंकि वो आगे जाके मेल फीमेल दोनों तरफ तरह का बर्ड्स आएंगे उसमें। लेकिन इसमें जो मेन दो ब्रांचेस निकलेगी, जो अभी निकल रही है, देख रहे हैं ना, ये जो दो ब्रांचेस पहले निकलेगी उसमें आपको मेल और फीमेल दोनों तरह का बर्ड्स आएंगे। हाँ, और जो हाँ, और जब ये थोड़ा आगे चल के बारह पत्ता हो जाएगा, मेरे प्लांट इतने बड़े हुए नहीं, मैं बाद में दिखाऊंगी जब हो जाएगा। ये जो ब्रांच चल के आगे जो जाएगा, हाँ, ये ब्रांच जब आगे चलेगा उसमें आपका मैं लगाऊंगी थ्री जी कट, और उसके बाद जो ब्रांच आ जाएगा उस पर सारे के सारे फीमेल बर्ड आएंगे। हंड्रेड परसेंट एक एक पत्ते में एक एक फीमेल बर्ड आ जाएगा, मतलब एक एक पत्ते में एक एक लौकी आ जाएगा। और इतनी है, आप थ्री जी तक की करिए, फोर जी मत करिए। मैं सजेस्ट नहीं करती हूँ फोर जी के लिए, क्योंकि फोर जी करने से प्लांट्स के दुबली पतली <laughs> प्लांट्स के ऊपर बड़ा फ़ूड क्राइसिस हो जाता है। मतलब इतने सारे लौकी को खाना, इतना सारा लौकी के लिए खाना टान टान के नीचे से लेना, ये थोड़ा उसके लिए मुश्किल हो जाता है, फिर लौकी झड़ने लगते हैं, ठीक है। और हमेशा यही देखिए कि एटलीस्ट टेन फीमेल बर्ड के लिए कम से कम एक से तीन तक मेल बर्ड हो, दस फीमेल के लिए एक से तीन मेल बर्ड हो। और अगर आपके बगीचा में कीड़े मकोड़े रात में आते हैं और मधुमक्खियाँ आते हैं तो बस बाकी का काम तो वही कर लेंगे, नहीं तो फिर हैंड पोलिनेशन पोलिनेशन भी कर सकते हैं। वो कैसे करना है मैं नेक्स्ट वीडियो में बताऊंगी। Thank you for watching.